नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज और आप देख रहे हैं TechnicalDailyUpdates। दोस्तों आज का ये video Axis Bank credit card users के लिए। दोस्तों अगर आप भी जो है Axis Bank का क्रेडिट कार्ड उपयोग करते हैं तो ऑफिशियली आपके पास जो है हर महीने आपके Email आईडी पर जो है एक स्टेटमेंट भेजा जाता होगा, एक पीडीएफ भेजा जाता होगा जो कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहता है। तो उसका पासवर्ड क्या रहता है, इसी चीज़ को इस वीडियो में हम जो है जानने वाले हैं। तो चलो सबसे पहले जो है जीमेल को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ एक्सिस, और जैसे ही एक्सिस में सर्च करूंगा तो मैं मेरा जो क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट जो आता है वो देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर सीसी स्टेटमेंट्स यहाँ पर आ गया। इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और ये देखो ये जो फरवरी 2024 का जो है स्टेटमेंट मुझे भेजा गया है। अगर मैं इसके पीडीएफ को अगर यहाँ पर ओपन करूँ, देखो यहाँ पर अगर मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, डाउनलोड कर लिया मैंने, इसे अगर मैं यहाँ से ओपन करूँगा तो ये देखो ये मुझसे जो है पासवर्ड मांग रहा है, यह फाइल जो है पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो इसका पासवर्ड क्या होगा, तो देखो जो भी, जो भी आपको स्टेटमेंट भेजा जाता है आपको मेल के थ्रू, तो उसका जो पासवर्ड है वो जो उसका एग्जाम्पल जो है उसी Email आईडी में जो है दिया होता है, मतलब उसी मेल में जो है दिया होता है। तो चलो चलते हैं वापस उसी मेल में एंड यहाँ पर हम चलते हैं ऊपर की ओर और, यहाँ पर जो है हमें पासवर्ड यहाँ पर समझाया गया है। यहाँ पर दो एग्जाम्पल देकर जो है पासवर्ड समझाया गया कि पासवर्ड किस तरह से क्रिएट होता है। तो पहला एग्जाम्पल यहाँ पर हम देख लेते हैं। देखो मैं जूम कर लेता हूँ यहाँ पे, देखो पहला एग्जाम्पल देखो ऊपर में यहाँ पर नाम और डेट ऑफ बर्थ इन दोनों को मिलाकर जो है यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट किया जाता है। अब देखो यहाँ पर अगर आप नाम जो है आपका जैसे कि तेलुगु में लोग में देख सकते हैं, तमिल लोग में देख सकते हैं, जैसे सामने में जो है सरनेम लगाते हैं, जैसे टी डॉट लगा देंगे उसके बाद नाम लिखेंगे। उसी तरह से देखो यहाँ पर एक नाम है सी के अजय कुमार, सी के अजय कुमार, ठीक है, और उसका डेट ऑफ बर्थ है ग्यारह दो उन्नीस सौ पचासी। तो इसका पासवर्ड कैसे बनेगा, तो सामने का जो भी फोर लेटर होगा, आपको डॉट को बिल्कुल भी नहीं लेना है इसमें, डॉट हो गया, कॉमा हो गया, ये सब आपको बिल्कुल नहीं, सिर्फ और सिर्फ लेटर, इंग्लिश का जो लेटर होता है, ठीक है। तो सी के ए जे कैपिटल, सामने का जो भी रहेगा नाम उसका कैपिटल, ठीक है, सी के ए जे कैपिटल। उसके बाद जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसका डेट और मंथ वो आप यहाँ पे जैसे टाइप करेंगे तो ये आपका यहाँ पर पासवर्ड बन चुका है, इसे डालेंगे ओपन हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, अगर ये ऊपर वाला जो था वो बैंक के लिए है ना, ये भी मतलब ये जो है बैंक अकाउंट से अगर आता है स्टेटमेंट, वो अगर इससे नहीं खुलता है तो दूसरा वाला आप यहाँ पर इसका जो है उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो दूसरा जो है यहाँ पे, यहाँ पे दूसरा का जो यहाँ पर दिया हुआ एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल अगर वर्क नहीं करता आपके में तो दूसरा यहाँ पर यूज कर सकते हो। दूसरा क्या है, सी के अजय कुमार, किसी किसी में जो है डेट ऑफ बर्थ लेता है, किसी किसी में कार्ड का जो क्रेडिट कार्ड है उसका लास्ट का फोर डिजिट मांगता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जैसे कि इसका नाम है सामने लगा सी के अजय कुमार, तो सामने का फोर लेटर कैपिटल में सी के ए जे कैपिटल, उसके बाद जो उसका क्रेडिट कार्ड है उसके लास्ट का फोर डिजिट, लास्ट का जो भी चार अंक होगा वो, वो दोनों मिलाकर आप जो है पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। तो चलो और जल्दी से मैं अपना जो है कार्ड यहाँ पर जो है ओपन करके जो है आपको दिखा देता हूँ। तो चलते हैं वापस पीडीएफ में एंड यहाँ पर लिखता हूँ मैं सूरज का एस यू आर ए कैपिटल, उसके बाद अपने कार्ड का जो है लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पर जो है एंटर करता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने जो अपने कार्ड का फोर डिजिट भी यहाँ पर जो है टाइप कर दिया। मैं यहाँ पर ओपन पे क्लिक करता हूँ और ये देखो मेरा स्टेटमेंट यहाँ पर आसानी से ओपन हो चुका है। तो ये दो तरीके से आप जो है अपना पासवर्ड बना सकते हैं। अगर पहला वर्क नहीं कर रहा दूसरा ट्राई कर लो, दूसरा वर्क नहीं कर रहा पहला ट्राई कर लो। इस तरह से आसानी से आप जो है Axis bank credit card statement का जो है पासवर्ड ओपन कर सकते हैं। और अगर आप जो है इसका अकाउंट से अगर अकाउंट की ओर से अगर जो है बैंक की ओर से अकाउंट का स्टेटमेंट आ रहा है तो भी एक बार ये पासवर्ड ट्राई कर सकते हो। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट में कमेंट कर सकते हो। दोस्तों छोटी जानकारी थी, आपको कैसी लगी कमेंट में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही मैं आपको बता दूं इसी तरह के बेसिक वीडियोस हमेशा मैं अपलोड करता रहता हूं। ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया जिसमें आपको जो है Axis Bank से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, तो उसे जाकर जो आप देख सकते हैं। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ।